हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Information Adda पे। गाइस, Dsssb की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल के आया है। पोस्ट की बात करें तो गाइस Various Post का वैकेंसी निकल के आया है, जो कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। गाइस ये नॉर्मल रिक्रूटमेंट है। इस नॉर्मल रिक्रूटमेंट के अंदर स्पोर्ट्स वैकेंसी रिजर्व्ड आई है स्पोर्ट्स पर्सन के लिए। तो गाइस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसकी अप्लाई क्रिया क्या रहने वाली है, क्या Last date रहने वाली है एंड कौन-कौन से गेम के खिलाड़ी इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं एंड कौन सा स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट गाइस इसके अंदर लगने वाला है एंड गाइस वो जो स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है आपका कब से कब तक वैलिड रहने वाला है एंड कितनी वैकेंसी रिजर्व आई है स्पोर्ट्स पर्सन की वैकेंसी इसके अंदर एंड गाइस क्या एज लिमिट क्राइटेरिया रहने वाला है, प्लस क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहने वाला है, उसी ब्याह पे गाइस आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। एंड गाइस क्या सैलरी पैकेज रहने वाला है, प्लस टोटल कितना वैकेंसी निकल के है post wise, category wise and guys selection process क्या रहने वाला है। यदि गाइस इसके अंदर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपका जॉब लोकेशन क्या रहने वाला है, प्लस फीस स्ट्रक्चर क्या रहने वाला है। ऑल गाइस हम इन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं। तो गाइस आपको बिना स्किप की वीडियो देखनी ताकि आपका all doubt, all concept, all clear हो सके। Because guys आप स्किप कर करके देखते हो, जिसके कारण गाइस आपका डाउट क्लियर नहीं हो पाता, फिर गाइस आप गलती कर देते हो। ठीक है, तो गाइस ये गलती अपन को नहीं करनी है। तो गाइस अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, because guys आपका एक सब्सक्राइब मुझे मजबूर करता है और साथ-साथ मोटिवेट करता है आपको टाइम टू टाइम अपडेट करने के लिए, क्योंकि गाइस आपके लिए बिल्कुल ऑथेंटिक और जेन्युइन वीडियो लाता हूं। तो गाइस बिना देरी करते आगे बढ़ते हैं। तो गाइस मैंने देखा है कि आप मेरी वीडियो देख लेते हैं बट गाइस लाइक भी नहीं करते हैं एंड ना ही आप कमेंट करते कि आपको मैं बताता हूं कि लास्ट में आपको वीडियो कैसे लगा। तो आप कमेंट करें, आपको वीडियो अच्छा लगा तो गाइस कमेंट क-, करें, इससे गाइस मेरा मोटिवेट भी बढ़ता है एंड लाइक भी जरूर करें। एंड गाइस कई कैंडिडेट होते हैं कि वीडियो देख जाते हैं, इन्फॉर्मेशन ले जाते हैं बट सब्सक्राइब भी नहीं करते। तो गाइस आप सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो गाइस बात करें जो कि अपनी Delhi subordinate service selection board की तरफ से ये रिक्रूटमेंट निकल के आया है, जो कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जिसकी अप्लाई करिए गाइस ऑनलाइन है। Last date की बात करें तो closing date for submission of online application, जिसकी Last date गाइस 17 अप्रैल 2024 रहने वाली है। एंड गाइस ये नॉर्मल रिक्रूटमेंट है। इस नॉर्मल रिक्रूटमेंट के अंदर स्पोर्ट्स वैकेंसी रिजर्व आई, जो कि आप स्क्रीन के ऊपर भी देख सकते हैं। एंड गाइस बात करें फर्स्ट पोस्ट के बारे में तो गाइस आप इसका पोस्ट कोड देख सकते हैं नाइन स्लैश ट्वेंटी फोर है। पोस्ट की बात करें तो guys veterinary and livestock inspector का पोस्ट रहने वाला है। डिपार्टमेंट की बात करें तो एनिमल हस्बेंड्री यूनिट का ये डिपार्टमेंट है, ग्रुप सी की पोस्ट है, जिसके अंदर टोटल 52 वैकेंसी निकल के आई है। उसमें से गाइस स्पोर्ट्स पर्सन की जो वैकेंसी आई है 2 आई है। किसके अंदर? एनिमल हस्बेंड्री यूनिट डिपार्टमेंट के अंदर। पोस्ट की बात करें तो veterinary and livestock inspector का वैकेंसी निकल के आया है। एंड गाइस आप देख सकते हैं कैंटीन अटेंडेंट के आप देख सकते हैं इसके अंदर डायरेक्टरेट ऑफ ट्रेनिंग का डिपार्टमेंट में निकल के आया कैंटीन अटेंडेंट पोस्ट का, ग्रुप सी की पोस्ट है। टोटल वैकेंसी 1 निकल के आई, जो कि अनरिजर्व्ड के अंदर 1 वैकेंसी रिजर्व आई है। एंड गाइस इसके अंदर स्पोर्ट्स पर्सन की वैकेंसी नहीं आई है। तो गाइस आपको देखना है कि आपका कौन सा कास्ट कैटेगरी है, जिस कास्ट कैटेगरी के अंदर आप अप्लाई कर रहे हैं, नॉर्मल कैंडिडेट की बात कर रहे हैं एंड स्पोर्ट्स पर्सन की भी बात कर रहे हैं, जिनके पास स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट नहीं है वो भी अप्लाई कर सकते हैं और जिनके पास है वो भी इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस जिस कैटेगरी के अंदर आपका वैकेंसी आ रखा है आपको देखना है आप जिस कास्ट कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि मान के चलो आप ओबीसी से बिलोंग करते हो, ठीक है। एंड गाइस आपको अप्लाई करना है veterinary and livestock inspector post के लिए अप्लाई करना है। आपका इसके अंदर एलिजिबल है, आपका एज क्राइटेरिया भी आता है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी आता है उसी के अंदर। आगे बात करेंगे इसके अंदर एज लिमिट क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहने वाला है। एंड गाइस आपके पास वो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है तो ये अप्लाई करना है, अदरवाइज आपको अप्लाई नहीं करना। बेशक वैकेंसी आ भी रखी है भी नहीं भी आ रखी है, ठीक है। तो इसके अंदर आप देख सकते हो ओबीसी के अंदर 26 वैकेंसी है। एंड गाइस आपके पास वही एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी है एंड एज क्राइटेरिया भी आपका आता है, तो गाइस आपको अप्लाई करना है। यदि आप इस कैंटीन अटेंडेंट के लिए अप्लाई करते हो, ठीक है, ओबीसी का आपका कास्ट कैटेगरी है, ठीक है, आप अप्लाई कर रहे हो कैंटीन अटेंडेंट के लिए, आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी है, एज क्राइटेरिया भी है, एंड गाइस आपका वैकेंसी नहीं आ रखा ओबीसी के अंदर, तो गाइस आप अप्लाई क्यों करोगे, ठीक है। तो इसके अंदर वैकेंसी नहीं आ रखा तो आप अप्लाई किस लिए करना, क्यों इसके अंदर वैकेंसी नहीं नहीं तो इस आपको देखना है कि आप जिस कास्ट कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसके अंदर वैकेंसी आ रखा है तो आपको अप्लाई करना है, अदरवाइज आपको अप्लाई नहीं करना है, ठीक है। तो इसके अंदर स्पोर्ट्स वैकेंसी की वैकेंसी रिजर्व नहीं आई है। एंड गाइस आपको देख लेना है कि आप जिस कैटेगरी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं इस पोस्ट के लिए, उस पोस्ट में आपको देखना है कि मैं उस एज क्राइटेरिया के अंदर आता हूँ एंड वो अब मेरे पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन है तो गाइस आपको अप्लाई करना है, अदरवाइज आपको अप्लाई नहीं करना है, ठीक है। तो गाइस इसके अंदर सेल्स ग्रेड वन की, जनरल असिस्टेंट की, स्टोर कीपर की, अकाउंट असिस्टेंट की, पीजीटी कंप्यूटर साइंस की, पीजीटी इंग्लिश की, पीजीटी संस्कृत की, PGT music, painting assistant, architect, assistant director. तो गाइस आपको देखना है कि आप जिस पोस्ट के लिए एलिजिबल है उसी पोस्ट पे गाइस आपको अप्लाई करना है, अदरवाइज आपको अप्लाई नहीं करना। आपको मैं गाइस कैटेगरी वाइज बताऊंगा तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो आपको देखना है कि जिस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल है उसी पोस्ट में गाइस आपको अप्लाई करना है। जैसे कि गाइस आप देख सकते हैं असिस्टेंट सैनिटरी इंस्पेक्टर के अंदर अपना स्पोर्ट्स पर्सन का 17 वैकेंसी रिजर्व आई है इसके अंदर। साथ ही में गाइस स्टेनोग्राफर ग्रेड डी के अंदर वैकेंसी रिजर्व नहीं आई है स्पोर्ट्स पर्सन की। एंड केयर टेकर मेल के अंदर वैकेंसी रिजर्व आई है मेल की, और ओनली गाइस इसके अंदर मेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Women and child development department में निकल के आई है फोर वैकेंसी स्पोर्ट्स पर्सन की। साथ में गाइस फीमेल की भी वैकेंसी निकल के आई है केयर टेकर के अंदर, जो कि थ्री वैकेंसी रिजर्व आई है स्पोर्ट्स पर्सन की। और साथ में गाइस देखें नेक्स्ट में तो गाइस आप देख सकते हैं हाउस फादर अपनी इसके अंदर only for male candidate apply कर सकते हैं, इसके अंदर टू वैकेंसी रिजर्व आई है और फीमेल कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, वन वैकेंसी आई है, डिपार्टमेंट सेम ही है, वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, ठीक है। एंड गाइस नेक्स्ट की बात करें तो गाइस आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं असिस्टेंट मैनेजर अकाउंट्स के अंदर वैकेंसी रिजर्व आई है, जो कि डिपार्टमेंट की बात करें तो DSCSC है और वन वैकेंसी रिजर्व आई है। और एंड नेक्स्ट की बात करें तो पोस्ट की तो अकाउंट असिस्टेंट में टू वैकेंसी रिजर्व आई है।
ठीक है। तो गाइस इसके अंदर टोटल वैकेंसी की बात करें तो 1499 वैकेंसी इसमें आई है और स्पोर्ट्स पर्सन की बात करें तो 32 वैकेंसी गाइस इसमें रिजर्व आई है स्पोर्ट्स पर्सन की। एंड गाइस आपको मैंने बताया कि किस किस पोस्ट के अंदर स्पोर्ट्स वैकेंसी रिजर्व आई है, ठीक है। तो guys total 32 vacancy reserve आई है स्पोर्ट्स पर्सन की, जो कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। एंड गाइस अब बात करें इसकी अप्लाई करिए ऑनलाइन, आपको मैंने बता दिया था candidates must apply online through the website. And guys इसकी ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो D S S B online dot N I dot in है। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, कोई गलती नहीं करनी। जो सीक्वेंस वाइज जो डॉक्यूमेंट मांग रखे उसी साइज में गाइज आपको अपलोड करने हैं, उसी साइज में गाइज आपको अपलोड करने हैं, अदरवाइज आपका जो फॉर्म है रिजेक्ट हो जाएगा और रीज़न भी नहीं बताया जाएगा, ठीक है। तो गाइज फर्स्ट पोस्ट के बारे में बात करें, veterinary and livestock inspector का पोस्ट था, जिसके अंदर वैकेंसी रिजल्ट आई थी स्पोर्ट्स पर्सन की 2, ठीक है। तो इसके अंदर बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो गाइज हमने प्लस टू पास कर रखी है, कोई सी भी स्ट्रीम है, any stream, science, commerce, arts, फिर भी आप अप्लाई कर सकते हो। बट कोई सी भी स्ट्रीम से गाइस आपने पास कर रखी है, ये नहीं कि परसों ही चल रही है सर मेरी प्लस टू, ठीक है, ये नहीं होना चाहिए। आपके पास पास मार्कशीट होनी चाहिए प्लस टू की, तो ही गाइस आप अप्लाई करना है। एंड गाइस 2 ईयर्स का आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए in veterinary and animal husbandry science from recognise university और बोर्ड, एंड 1 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए in the relevant field. And guys fresher हो तो भी गाइस आप अप्लाई कर सकते हो। आप देख सकते हैं इसके अंदर कोई एक्सपीरियंस नहीं मांग रखा, बट गाइस इसके अंदर दे रखा है 1 ईयर का experience in the relevant field दे रखा है, तो गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड गाइस सैलरी पैकेज की बात करें तो 25,500 से लेके 81,100 तक गाइस इसके अंदर आपका सैलरी पैकेज रहने वाला है। लेवल 4 के हिसाब से ग्रुप सी की पोस्ट थी, जो कि आपको गाइस स्टार्टिंग में मैंने बताया था। एज लिमिट क्राइटेरिया की बात करें तो 18 टू 27 ईयर्स तक गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड पोस्ट की बात करें तो कैंटीन अटेंडेंट का आपको पोस्ट बताया था, जो कि इसके अंदर जो वैकेंसी रिजर्व नहीं आई थी स्पोर्ट्स पर्सन की। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो खाली टेंथ बेस पे गाइस आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी पैकेज की बात करें तो अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ तक गाइस इसके अंदर आपका सैलरी पैकेज रहने वाला है लेवल 1 के हिसाब से। ग्रुप सी की पोस्ट है, 18 से लेकर 27 साल तक गाइस आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस आपको देखना है जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसी पोस्ट के अंदर आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन एज क्राइटेरिया आपके पास है तो गाइस आपको अप्लाई करना है, अदरवाइज आपको अप्लाई नहीं करना है। तो गाइस आपको मैं एक एक करके पोस्ट के हिसाब से आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन एज क्राइटेरिया बताऊंगा तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो गाइस आपको ये Offical Notification आपको इसी वीडियो के इसी डिस्क्रिप्शन में गाइस इसका लिंक दे दी जाएगा, सरलतापूर्वक ध्यान पर कुछ नहीं करना, लिंक पे क्लिक करना है एंड गाइस ये Offical Notification डाउनलोड हो जाएगा। आपको देखना है कि जिस पोस्ट के लिए मैं एलिजिबल हूँ उसमें ही आपको अप्लाई करना है, अदरवाइज आपको अप्लाई नहीं करना। साथ में ये भी देख रख-, देखना है कि जिस कास्ट कैटेगरी से मैं बिलोंग करता हूँ उस कास्ट कैटेगरी के अंदर मेरा वैकेंसी आ रखा है तो मैं एलिजिबल हूँ, अदरवाइज मैं एलिजिबल नहीं हूँ। एंड गाइस अब बात करें नेक्स्ट पोस्ट के बारे में, असिस्टेंट सैनिटरी इंस्पेक्टर के बारे में, जो कि डिपार्टमेंट की बात करें तो म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन का ऑफ दिल्ली का डिपार्टमेंट का आपका ये रहने वाला है। इस पोस्ट के अंदर, इस डिपार्टमेंट के अंदर असिस्टेंट सैनिटरी इंस्पेक्टर का पोस्ट निकल के आया है, जिसके अंदर स्पोर्ट्स वैकेंसी रिजर्व है, जो कि 17 वैकेंसी का इसमें रिजर्व आई है और टोटल वैकेंसी का इस डिपार्टमेंट के अंदर 342 यानी 342 गाइस इसके अंदर वैकेंसी रिजर्व आई है।
एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो गाइस आपने ट्वेल्थ पास कर रखी है तो गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। सैनिटरी इंस्पेक्टर डिप्लोमा आपके पास है जो कि गाइस रिकग्नाइज्ड होना चाहिए इंस्टीट्यूट से and two years experience in sanitation work, तो गाइस आप अप्लाई कर सकते हो। Knowledge of Hindi and guys आप देख सकते हैं इसके अंदर आपका जो सैलरी पैकेज रहने वाला है पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ तक रहने वाला है लेवल फोर के हिसाब से। ग्रुप सी की पोस्ट है गाइस। एज लिमिट क्राइटेरिया की बात करें तो अठारह से लेकर सत्ताईस साल तक गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड गाइस नेक्स्ट पोस्ट के बारे में बात करें तो स्टेनोग्राफ ग्रेड डी का पोस्ट है and department municipal corporation of Delhi है। इसके अंदर स्पोर्ट्स वैकेंसी रिजर्व नहीं आई है। एंड गाइस अब बात करें नेक्स्ट पोस्ट के बारे में जो कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, केयर टेकर का पोस्ट है जो कि मेल में वैकेंसी निकल के आई है। डिपार्टमेंट की बात करें तो वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट का डिपार्टमेंट का वैकेंसी में केयर टेकर का मेल का वैकेंसी निकल के आई है, जिसके अंदर sports vacancy four vacancy reserve आई है स्पोर्ट्स पर्सन के लिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो must have pass matric and इसके अंदर आपका जो सिक्स मंथ का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए of working as a caretaker in respect of children और women from any registered institution से, ठीक है। तो गाइज आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। सैलरी पैकेज की बात करें तो अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ तक ऐसे इसके अंदर आपका सैलरी पैकेज रहने वाला है। लेवल वन के हिसाब से ग्रुप सी का पोस्ट है। एज क्राइटेरिया की बात करें तो अठारह से लेकर सत्ताईस साल तक गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पोस्ट के बारे में बात करें तो फीमेल के अंदर वैकेंसी रिजर्व आई है जो कि केयर टेकर का पोस्ट है। डिपार्टमेंट का सेम है वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, जिसके अंदर थ्री वैकेंसी रिजर्व आई है। मेल के अंदर गाइस फोर आई है एंड वुमेन के अंदर थ्री आई है, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो must have pass matric from recognise board and having six month practical experience of working as a caretaker in of children और वुमेन एनी रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूशन, तो गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी पैकेज की बात करें तो अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ तक गाइस इसके अंदर आपका सैलरी पैकेज रहने वाला है। लेवल वन के हिसाब से ग्रुप सी का पोस्ट है। एज क्राइटेरिया की बात करें तो अठारह से लेकर सत्ताईस साल तक गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पोस्ट के बारे में बात करें तो हाउस फादर का वैकेंसी निकल के है मेल का, जो कि डिपार्टमेंट सेम है वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, जिसके अंदर टू वैकेंसी रिजर्व आई है। एंड गाइस इसके अंदर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपने ग्रेजुएशन आपने कर रखी है विद विद सोशोलॉजी और सोशल वर्क और साइकोलॉजी और चाइल्ड साइकोलॉजी और क्रिमिनोलॉजी एज ए सब्जेक्ट, तो गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। Study Hindi as a subject up to secondary level. Salary package की बात करें तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार सौ तक गाइस इसके अंदर आपका सैलरी पैकेज रहने वाला है। लेवल फोर के हिसाब से ग्रुप सी की पोस्ट है। एंड गाइस एज लिमिट क्राइटेरिया की बात करें तो अठारह से लेकर सत्ताईस साल तक गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड गाइस इसके अंदर इस पोस्ट के अंदर गाइस फीमेल में भी वैकेंसी रिजर्व आई है जो कि आप देख सकते हैं। House mother only for female, department guys same ही है वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट। इसके अंदर guys sports vacancy one reserve आई है। And guys education qualification same है, ग्रेजुएशन आपने कर रखी है sociology, social work, psychology, child psychology, तो गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। Study in Hindi as a subject up to secondary level. Salary package guys same है पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ तक गाइस इसके अंदर आपका सैलरी पैकेज रहने वाला है।
लेवल फोर के हिसाब से गाइस इसके अंदर आपका सैलरी पैकेज रहने वाला है अठारह से लेकर सत्ताईस साल तक गाइस आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। एंड गाइस बात करें नेक्स्ट पोस्ट के बारे में, ये नर्सिंग ऑर्डरली का पोस्ट है, डिपार्टमेंट सेम है वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, जिसके अंदर स्पोर्ट्स वैकेंसी रिजर्व नहीं आई है। एंड एंड बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की तो गाइस आपने टेंथ पास कर रखी है। And guys first aid certificate from an institution recognise by the central government और स्टेट गवर्नमेंट से आपने कर रखा है। एंड वन ईयर का experience in hospital work in a fifty bedded hospital, तो गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। पे स्केल की बात करें तो अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ तक गाइस इसके अंदर आपका सैलरी पैकेज रहने वाला है। लेवल वन के हिसाब से ग्रुप सी की पोस्ट है। एज लिमिट क्राइटेरिया गाइस अठारह से लेकर सत्ताईस साल तक गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही में गाइस अपनी फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर का भी वैकेंसी निकल के है, जो कि मेल में निकल के है। डिपार्टमेंट सेम है वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, जिसके अंदर स्पोर्ट्स वैकेंसी रिजर्व नहीं आई है गाइस, क्योंकि गाइस ये फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर का वैकेंसी जो कि आपको पता है क्या होता है PTI, ठीक है। तो गाइस इसके अंदर बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो गाइस आपने graduate with bachelor degree in physical education कर रखी है, ठीक है। एंड गाइस साथ में आपने पोस्ट ग्रेजुएट भी कर रखी है in yoga with minimum fifty five percentage आपके हैं, तो आप इसके अंदर एलिजिबल अप्लाई करने के लिए। Any graduate from recognise university under UGC act with one year diploma in yoga education, yoga study, yoga science from recognise university institute with a minimum of fifty five percentage. यानी गाइस आप फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर के लिए आपने बी पी एड कर रखे तो भी आप एलिजिबल है। एंड गाइस आपने डिग्री भी कर रखी है, पोस्ट ग्रेजुएट भी कर रखे इन योगा के अंदर और 55 परसेंटेज आपके हैं तो आप इसके अंदर एलिजिबल है। और मैं देखें तो गाइस आपने कोई भी डिग्री कर रखी है एंड गाइस आपके पास वन ईयर का regular diploma in yoga education है एंड योगा स्टडी से या योगा साइंस है जो कि रिकग्नाइज होने चाहिए इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी से, एंड उसके अंदर आपका 55 परसेंटेज है तो फिर भी गाइस आप PTI के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। एंड गाइस इसके अंदर कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। लेवल फाइव के हिसाब से इसके अंदर आपका सैलरी पैकेज रहने वाला है उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बानवे हज़ार तीन सौ तक गाइस इसके अंदर आपका सैलरी पैकेज रहने वाला है। अठारह से लेकर सत्ताईस साल तक गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड गाइस फीमेल भी, भी वैकेंसी रिजर्व आई है इसके अंदर, फिजिकल ट्रेनिंग का डिपार्टमेंट सेम है। एंड गाइस इसके अंदर स्पोर्ट्स वैकेंसी रिजर्व नहीं आई, एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेम है, बीपीएड आपने कर रखी है, yoga degree, post graduate degree in yoga with minimum fifty five percentage आपके हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। Any graduate in from recognise university under U G C act with one year diploma in yoga education, yoga studies, yoga science from recognise university institute with minimum fifty five percentage marks, तो गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। सेम गाइस इसके अंदर आपका सैलरी पैकेज रहने वाला है उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ तक, लेवल फाइव के हिसाब से ग्रुप सी की पोस्ट है। अठारह से लेकर सत्ताईस साल तक गाइस आप अप्लाई इसके अंदर कर सकते हैं। एंड गाइस आपको मैंने अभी बताया कि किस पोस्ट के अंदर क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन, क्या एज क्राइटेरिया रहने वाला है और कितनी वैकेंसी स्पोर्ट्स पर्सन की वैकेंसी रिजर्व आई है। एंड नॉर्मल रिक्वायरमेंट के बारे में आपको मैंने बताया एंड गाइस आपको देखना है कि आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं ना, उसके अंदर ये ज़रूर आपको देखना है कि मैं जिस कास्ट कैटेगरी से बिलोंग करता हूँ उस कास्ट कैटेगरी के अंदर मेरा वैकेंसी है। एंड आपके पास या ना मान के चलो आपके पास आप जिस कास्ट कैटेगरी से बिलोंग करते हो उसके अंदर वैकेंसी भी आ रखा है, बढ़िया, एंड आपके पास वो एजुकेशन क्वालिफिकेशन नहीं है तो आप अप्लाई कैसे कर सकते हो। यदि गाइस आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन है एंड गाइस उस कास्ट कैटेगरी के अंदर जिससे आप बिलोंग करते हो उसके अंदर वैकेंसी नहीं आ रखा है तो गाइस आपको अप्लाई नहीं करना, बिकॉज उसके अंदर आपको वैकेंसी नहीं आ रखा। एंड आप उसके अंदर वैकेंसी आ रखा है तो आपको ऑब्वियसली बात है आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो गाइस आपको देखना है कि जिस पोस्ट के लिए मैं अप्लाई कर रहा हूँ उसके लिए मैं एलिजिबल हूँ तो आपको मैं मुझे अप्लाई करना है। तो गाइस ये चीज़ें मैं बार बार क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि बिकॉज गाइस यही गलती करते हैं कैंडिडेट कि आप एलिजिबल भी नहीं होते तो भी आप अप्लाई कर देते हो, ठीक है। ये गलती अपन को नहीं करनी है। तो गाइस ये चीज़ें कोई गाइस आपको डिटेल्स में नहीं बताता, ठीक है। तो गाइस अब बात करें नेक्स्ट पोस्ट के बारे में, असिस्टेंट मैनेजर अकाउंट्स के अंदर जो कि स्पोर्ट्स पर्सन की वन वैकेंसी रिजर्व आई है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपने बीकॉम ऑनर्स कर रखे विद नॉलेज या कंप्यूटर अकाउंटिंग की, तो गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस की कोई जरूरत नहीं है इसके अंदर। सैलरी पैकेज की बात करें तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ तक रहने वाला है। लेवल फोर के हिसाब से गाइस इसके अंदर आपका सैलरी पैकेज रहने वाला है। ग्रुप सी की पोस्ट है। एज क्राइटेरिया की बात करें तो अठारह से लेकर तीस साल तक गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड गाइस नेक्स्ट पोस्ट के बारे में करें तो इसके अंदर आप देख सकते हैं अकाउंट असिस्टेंट का पोस्ट है। डिपार्टमेंट की बात करें तो Delhi state industrial and infrastructure development corporation limited के अंदर ये डिपार्टमेंट है। डिपार्टमेंट के अंदर गाइस अकाउंट असिस्टेंट का पोस्ट है, जिसके अंदर स्पोर्ट्स वैकेंसी टू आई है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो BCom with minimum forty five percentage आपके हैं and having knowledge of computer, आपके पास नॉलेज का कंप्यूटर का नॉलेज है तो गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस कोई जरूरत नहीं है, नील है। सैलरी पैकेज की बात करें तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ तक रहने वाला है। लेवल फोर का वैकेंसी ग्रुप सी की पोस्ट है। एज क्राइटेरिया की बात करें तो अठारह से लेकर सत्ताईस साल तक गाइस आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड गाइस आप बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तो the must the candidate must be citizen of India, India का नागरिकता उसे प्राप्त हो वही इसके अंदर अप्लाई से कर सकता है। How to apply guys starting में आपको बता दिया इसकी अप्लाई क्रिया ऑनलाइन है। Before submitting online application candidate must ensure that he is registered on DSSB portal. इसकी ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो D S S B online dot N I dot in है। तो गाइस आपको सबमिट करने से पहले ये जरूर देखना है कि आपने जो भी फिल किया है, जो आपने फिल करा है वो डॉक्यूमेंट से मैच करते या नहीं करते। मैच करते तो गाइस आपके आप, आगे आपको सबमिट करना है, देना गाइस आपको फीस स्ट्रक्चर करना है, यानी फीस आपको पे करना है। एंड गाइस बात करें आगे इसके अंदर फीस स्ट्रक्चर क्या रहने वाला है तो गाइस ये इंस्ट्रक्शन से आपको अच्छी तरह पढ़ लेना है। Last date आपको मैंने बता दिया था कि सत्रह अप्रैल दो हज़ार चौबीस इसकी Last date रहने वाली है। And instruction for applying online, तो गाइस ये सारे सारे इंस्ट्रक्शन है, कोई गलती नहीं करनी। जो सीक्वेंस है, जो डॉक्यूमेंट मांग रखे उसी साइज में गाइस आपको अपलोड करने हैं। तो ये गाइस ये चीज़ें मैं क्यों बता रहा हूँ, बिकॉज गाइस आप उस साइज़ के अंदर आप डॉक्यूमेंट है एंड गाइस वो उस के बी के अंदर आपने अपलोड नहीं करा ना, तो गाइस आपका फार्म रिजेक्ट हो जाता है बिना रीज़न बताए, ठीक है। तो फिर आप रीज़न ढूंढते रहते हो कि मेरा रीज़न क्या था, मैं तो एलिजिबल था तो भी फिर मेरा फार्म क्यों रिजेक्ट किया गया।
ठीक है। तो गाइस फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए आपका जो फीस स्ट्रक्चर रहने वाला है हंड्रेड है। S C S T P W D के लिए कोई भी फीस इसके अंदर नहीं लगने वाली है। एंड गाइस इसके अंदर ये नहीं कि स्पोर्ट्स पर्सन का इसके अंदर रिटर्न नहीं होगा, रिटर्न होगा आपका। और एंड गाइस इसका जो सिलेक्शन है, प्रोसेस है, रिटर्न है, डीवी है, देन आपका मेडिकल है, ठीक है। तो इसके अंदर गाइस आपका कोई स्पोर्ट्स ट्रायल नहीं होने वाला। तो गाइस ये नॉर्मल रिक्रूटमेंट के अंदर ये स्पोर्ट्स वैकेंसी रिजर्व्ड है। तो गाइस ये नॉर्मल रिक्रूटमेंट के अंदर स्पोर्ट्स वैकेंसी रिजर्व्ड है। तो गाइस आप इसके अंदर अप्लाई करते हैं स्पोर्ट्स कैंडिडेट, तो गाइस आप रिटर्न देते हो तो गाइस आपकी जो कट ऑफ है कंपेयर देन नॉर्मल कैंडिडेट थोड़ी कम जाती है, इनकी हाई जाती है कट ऑफ, आपकी कम जाएगी स्पोर्ट्स पर्सन की। बात करें गाइस स्पोर्ट्स पर्सन के जो कौन कौन से गेम के खिलाड़ी इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं, तो गाइस ऑल 65 की गेम्स के खिलाड़ी इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। आपको वो Offical Notification आपको दे दूंगा कि कौन कौन से गेम के खिलाड़ी इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट की बात करें तो गाइस आपने ऑल इंडिया में खेल रखा है या नेशनल लेवल पे खेल रखा है, सीनियर नेशनल लेवल पे खेल रखा है, एंड आपने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी या खेलो इंडिया खेल रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हो। इंटरनेशनल लेवल पे आपने खेल रखा है या पार्टिसिपेशन है तो गाइज आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट आपकी वैलिड की बात करें तो लास्ट टू इयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। तो गाइस आप इसके अंदर अप्लाई करते हो ना, इसके अंदर कोई आपको फॉर्म अपलोड करने की जरूरत नहीं है, कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ओनली फॉर आपको ऑप्शन दिया जाता है कि आप नॉर्मल कैंडिडेट है या स्पोर्ट्स पर्सन है। एसपी उस पर लिखा होता है, एसपी यानी स्पोर्ट्स पर्सन, ठीक है, उस पर क्लिक करना होता है। देन गाइस जो भी प्रोसेस होता है वो सेम प्रोसेस होता है नॉर्मल कैंडिडेट की तरह, ठीक है। देन गाइस आपका इसके अंदर सिलेक्शन हो जाता है तो गाइस आपको अच्छी फैसिलिटीज़ दी जाती है, आपका दोबारा आपको ट्रायल भी कराया जाता है। ऐसा नहीं कि आपको सीधा ड्यूटी पे चढ़ा दिया जाएगा, आपको पूरा जो भी जो स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान आप लेके जाओगे तो सारी चीज़ें गाइस आपकी चेक की जाती है। आपने स्पोर्ट्स पर्सन, आप जो स्पोर्ट्स कैंडिडेट नहीं है उनको एसपी क्लिक नहीं करना है। एंड गाइस इसके अंदर बाद में आपका स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट आपका चेक होगा, ये ना सोचिए कि आपका स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट चेक नहीं होगा, होगा गाइस बाद में चेक आफ्टर, ठीक है। तो गाइस आप देख सकते हैं ये एग्जामिनेशन स्कीम है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने, general awareness, general intelligence, reasoning abilities, arithmetical numerical abilities, इससे रिलेटेड गाइस इसके अंदर आपके क्वेश्चंस आने हैं। और एंड इतने आवर्स का गाइस आपका क्वेश्चंस रहने वाले, इतने नेगेटिव मार्किंग है, तो ये सारी चीज़ गाइस ये Offical Notification में लिखी हुई है, आपको अच्छी तरह देख लेना है। तो गाइस अब बात करें इसके अंदर एज रिलैक्सेशन की, जो कि आप देख सकते हैं एस सी एस टी वालों के लिए फाइव ईयर्स का इसके अंदर एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है, ओबीसी वालों के लिए थ्री इयर्स का है, पीडब्ल्यूडी वालों के लिए टेन इयर्स का है, एंड जो P W S C S T वाले हैं उनके लिए फिफ्टीन ईयर्स है, and P W D O B C वालों के लिए थर्टीन ईयर्स है। एंड गाइस जो स्पोर्ट्स पर्सन है उनके लिए भी गाइस एज रिलैक्सेशन इसके अंदर मिलने वाला है, जो कि आप देख सकते हैं meritorious sports person only for group C की पोस्ट पे, ठीक है, अप टू फाइव ईयर्स का आपको एज रिलैक्सेशन मिलता है, ठीक है, and ten years for S C S T and eight years for OBC candidates. तो गाइस ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, आपको अच्छी तरह पढ़ लेना है, कोई गलती नहीं करनी। जो सीक्वेंस वाइज जो डॉक्यूमेंट मांग रखे, सिग्नेचर, आपका फोटोग्राफ, आपके डॉक्यूमेंट्स उसी साइज में गाइस आपको अपलोड करना है। कोई गाइस स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट आपको अपलोड करने की जरूरत नहीं है, आपको जैसा अभी मैंने बताया कि सेम प्रोसेस होता है, सिर्फ आपको एस पी पे क्लिक करना होता है, जिससे भी आप फॉर्म खुद अप्लाई करोगे या किसी से भी फॉर्म अप्लाई करवाओगे, ठीक है। तो गाइस आप आराम से एंड खुद भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एंड आप चाहते हो कि मैं इसके ऊपर भी वीडियो बनाऊँ तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना कि इसके ऊपर वीडियो बनानी है नहीं बनानी, ठीक है। तो ही गाइस आपको बनाऊँगा, तो अदरवाइज़ मैं नहीं बनाने वाला, ठीक है। तो गाइस आप खुद भी फील कर सकते हो, ठीक है, कोई बस गलती नहीं करनी है। एंड ये देखना है कि मैं जिस पोस्ट के लिए एलिजिबल हूँ उसी पोस्ट में अब मेरे को अप्लाई करना है, मेरे पास वो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, उस कास्ट कैटेगरी जिससे मैं बिलोंग करता हूँ उसके अंदर मेरा वैकेंसी आ रखा है नहीं आ रखा है, ये सारी चीज़ें देखनी है आपको। एंड गाइस आपको मैंने बता दी कि स्पोर्ट्स वैकेंसी कितनी रिजर्व्ड है, इसके अंदर थर्टी टू वैकेंसी रिजर्व्ड आई है। आपको मैंने बता दिया स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट कितने साल तक वैलिड रहने वाले, कौन कौन से गेम खिलाड़ी इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन क्या क्या स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट रहने वाली है, ठीक है। अप्लाई के लिए रहने वाली है, Last date रहने वाली है। तो गाइस आपको दोबारा रिकैप कर देता हूँ। तो गाइस इसकी अप्लाई के लिए ऑनलाइन रहने वाली है, Last date इसकी सत्रह अप्रैल दो हज़ार चौबीस है। एज लिमिट क्राइटेरिया गाइस सभी पोस्ट के अंदर अलग अलग पोस्ट के अंदर अलग अलग एज क्राइटेरिया अठारह से लेकर सत्ताईस साल है, कहीं में अठारह से लेकर तीस साल तक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन का सभी पोस्ट के अंदर अलग है, किसी किसी के अंदर टेंथ है, प्लस टू है, किसी के अंदर ग्रेजुएशन भी है, किसी के अंदर डिप्लोमा भी है। तो आपको देखना है जिस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल है उसी पोस्ट में आपको अप्लाई करना है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। सैलरी पैकेज भी सभी पोस्टों के अंदर अलग अलग है। टोटल वैकेंसी की बात करते हो one thousand four hundred ninety nine vacancy reserve आई है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो रिटर्न है, देन आपका डीवी होगा, फिर मेडिकल होगा। फीस स्ट्रक्चर की बात करते हो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए हंड्रेड रुपीज़ है, S C S T P W D वालों के लिए जीरो इसके अंदर फीस लगने वाली है। यदि गाइस इसके अंदर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो गाइस आपका जो जॉब लोकेशन है दिल्ली रहने वाला है। फिर भी गाइस इसके अलावा फिर भी कोई और डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, आपका रिप्लाई जरूर मिलेगा। एंड गाइस चार से पाँच मिनट में कोई डाउट क्लियर नहीं हो पाता, ठीक है। तो गाइस आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझाया समझाया जाता है, तो गाइस आपको कोई गलती नहीं करनी। एंड गाइस नहीं तो मैं आपको चार से पाँच मिनट में भी बता सकता हूँ, बट गाइस आपको पूरा क्लियरली समझ में आएगा जब जाके गाइस आप आगे फिल कर पाते हैं, सबमिट कर पाते हैं, ठीक है। तो गाइस इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जो एलिजिबल कैंडिडेट है वो भी सी बात है आप इसके अंदर अप्लाई करें। एंड गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें। एंड गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी कमेंट करके जरूर बताना कि आपको वीडियो अच्छी लगी या नहीं लगी। तो गाइस जो नए व्यूअर्स हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बिकॉज गाइस आपका एक सब्सक्राइब मुझे मजबूर करता है और साथ साथ मोटिवेट करता है आपको टाइम टू टाइम अपडेट करने के लिए। एंड गाइस साइड में बेल आइकन है, इसे प्रेस करें ताकि आप तक पहले तुरंत सही जानकारी सही टाइम पर पहुँचे। एंड गाइस एक अपना टेलीग्राम चैनल भी है स्पोर्ट्स कोटा जॉब्स के नाम से, आप सर्च कर सकते हैं स्पोर्ट्स कोटा जॉब्स, आपको शो हो जाएगा। हालांकि गाइस वहाँ शो नहीं होता है तो गाइस आपको इसी वीडियो के इसी डिस्क्रिप्शन में गाइस इसका लिंक दे दिया जाएगा, सरलता पर ध्यान पर कुछ नहीं करना, लिंक पे क्लिक करना एंड गाइस इस चैनल से गाइस आप जुड़ जाएंगे। तो गाइस इस चैनल पर गाइस आपको टाइम टू टाइम सरलता पर ध्यान पर आपको अपडेट कर जाता है। तो गाइस इस चैनल पर प्यार दिखाएं। तो गाइस मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत, हैव अ ग्रेट डे।